Hello guys, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो क्वेश्चंस Chronological Order पर बेस्ड होते हैं उनका सही ट्रिक कैसे सॉल्व करना है वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन ऑलरेडी previous year में पूछे गए हैं, वही क्वेश्चन मैंने यहाँ पर डिस्कस किए हैं। ये क्वेश्चन दिसंबर 2005 में पूछे गए हैं और ये आने वाले समय में हमेशा रिपीट होते रहते हैं। सो आपको जानना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि Chronological Order सॉल्व कैसे करना है और पब्लिशिंग डेट्स कौन-कौन से इम्पॉर्टेंट डेट्स है जो आपको याद रखनी पड़ेगी। सो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। आइए देखते हैं Question 1 Chronological Order में पूछा गया है शेक्सपियरियन वर्क्स। सो यहाँ पर है कौन से कौन से टेक्स्ट। सो फर्स्ट टेक्स्ट यहाँ पर है लव लेबर लॉस्ट, ये पब्लिश हुई थी इन ईयर 1597। ट्वेल्थ नाइट ये पब्लिश हुई थी इन ईयर 1602। अथेलो पब्लिश्ड हुई थी इन ईयर 1604। फिर टेम्पेस्ट पब्लिश्ड हुई थी इन ईयर 1611। सो अगर आप देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन ए ही करेक्ट है। पहला जो, अ, Chronological Order है वो है लव लेबर लॉस्ट, उसके बाद Twelfth Night, Othello, Tempest. Love Labour Lost in year 1597, Twelfth Night 1602, Othello 1604, The Tempest 1611। So यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। आइए देखते हैं Question 2। Question 2 में हम देखते हैं चार टेक्स्ट। फर्स्ट है रैल्फ रॉयस्टर डॉयस्टर, सेकंड है यूटोपिया, थर्ड है एस्ट्रोफिल एंड स्टेला, फोर्थ है शेफर्ड्स कैलेंडर। अब इसका क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस मैं बता देती हूँ। यूटोपिया पब्लिश्ड हुई थी इन ईयर 1516 लैटिन में और, अ, इंग्लिश में ये पब्लिश्ड हुई थी 1551। Either wise Utopia is the first one to get published. Second is Ralph Roister Doister, uh, by Nicholas Udall. It is published in the year 1566. Third is Shepherd's Calendar by Edmund Spenser, published in year 1579. And then we have Astrophel and Stella by Philip Sidney in year 1591. So correct chronological order over here is Utopia, Ralph Roister Doister, Shepherd's Calendar, Astrophel and Stella. Option B is correct.
आइए देखते हैं Question थ्री। Question थ्री में पूछा गया है arrange chronological order of sonnet, periodical essay, gothic novel, absurd play. अब मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये नहीं पता कि ये सारे इन्वेंट कब हुए थे, तो अगर आपने history of english literature अच्छे से पढ़ा है तो एटलीस्ट आपको पता होगा कि कौन सी चीज़ कब पॉपुलराइज्ड हुई थी। जैसे सोनेट इन्वेंट भले ही ये थर्टीन सेंचुरी में हुए थे, बट ये पॉपुलराइज हुई थी फोर्टीन सेंचुरी में। सो फर्स्ट यहाँ पर आएगा सोनेट। सेकंड है पीरियोडिकल एसे। अब पीरियोडिकल एसे अराउंड एटीन सेंट के टाइम पर ज़्यादा पॉपुलराइज हुई थी, एनलाइटनमेंट एज के टाइम पर पॉपुलराइज हुई थी। अगर आप देखोगे पीरियोडिकल एसे वो लिटरली इन्वेंट हुए थे बाय रिचर्ड स्टील, ठीक है। और रिचर्ड स्टील ने ये जो जॉनरा है वो इन्वेंट किया था ऑन अप्रैल ट्वेल्थ सेवनटीन नॉट नाइन को। इसके पहले बहुत सारे पीरियोडिकल्स और एसेस लिखे जाते थे, पर रिचर्ड स्टील ने जब ये पीरियोडिकल एसेस पॉपुलराइज किए in enlightenment age. So second है पीरियोडिकल एसे। थर्ड है गॉथिक नॉवेल। अब आप होरेस वोलपोल को तो जानते ही होंगे, जिन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट नॉवेल लिखी है titled the castle of Otranto. अगर आप इसका सबटाइटल देखोगे अ गॉथिक स्टोरी, ये फर्स्ट टाइम था जब होरेस वोलपोल यूज़ कर रहे थे वर्ड गॉथिक। तो आप देख सकते हो कि इन विक्टोरियन टाइम्स में, विक्टोरियन एरा में गॉथिक नॉवेल आए। सो एनलाइटनमेंट एज के बाद आता है विक्टोरियन एरिया और उसके बाद आता है absurd play. Absurd play mostly popularised हुए कब? पोस्ट मॉडर्न एज के समय पे, अराउंड 1940 से लेके 96 के बीच में। सो, यहाँ पर सही Chronological Order फर्स्ट है sonnet, second periodical essay, third gothic novel, fourth absurd play. So अगर आप यहाँ पर देखोगे कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, सो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए, जहाँ पर सोनेट फर्स्ट है, फिर पीरियोडिकल एसे, फिर गॉथिक नॉवेल। गॉथिक नॉवेल मैंने एक्चुअली पहले कहा विक्टोरियन एरा के टाइम पॉपुलराइज हुए थे, पर होरेस वोलपोल ने ये कैसल ऑफ अट्रेंटो लिखा है अराउंड रोमांटिक एज के समय पर। सो आप देख सकते हो कि आप या तो रोमांटिक एज लेकर चल सकते हो या विक्टोरियन एरा लेकर, क्योंकि इन्वेंट ये हुए थे रोमांटिक एज में, हालांकि ये पॉपुलराइज ज़्यादा करके हुए हैं विक्टोरियन एरा के समय पर। उसके बाद है एब्सर्ड प्ले। सो यस, यहाँ पर करेक्ट आंसर है option A, sonnet, periodical essay, gothic novel, absurd play. Question 4 पूछा गया है फ्रॉम द बर्थ डेट, मतलब पूछ रहे हैं कि राइटर्स है और उनके बर्थ डेट्स को पहचानिए और क्रोनोलॉजिकली आप अरेंज कीजिए। सो यहाँ पर चार ऑथर्स दिए गए हैं, T S Eliot, Stephen Spender, Philip Larkin, Ted Hughes. अब टी एस इलियट की बर्थ डेट है 26 सितंबर 1888, स्टीफन स्पेंडर की है 28 फेब 1909, फिर फिलिप लार्किन की है 9 अगस्त 1922, and then we have Ted Hughes 17 August 1913। So यहाँ पर करेक्ट सीक्वेंस है पहले T S Eliot, then Stephen Spender, Philip Larkin and then we have Ted Hughes. So यहाँ पर अगर आप देखोगे करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, सो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है option A, T S Eliot, Stephen Spender, Philip Larkin and Ted Hughes. Option A यहाँ पर करेक्ट है। आइए देखते हैं Question 5। Question 5 में जो कॉन्सेप्ट्स दिए गए हैं उनको Chronological Order में करना था। फर्स्ट है हेट्रोग्लोशिया, सेकंड है सबलाइम, थर्ड है नेगेटिव कैपेबिलिटी, फोर्थ है डिसएसोसिएशन ऑफ सेंसिबिलिटी। अब फर्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर फर्स्ट कॉन्सेप्ट है ऑफ सबलाइम। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि पुरानी एंशिएंट स्टडीज़ में सबसे पहले लंजाइनस ने सबलाइम का जिक्र किया है। सो, इन्होंने वर्क लिखी थी ऑन दी सबलाइम। सो सबसे पहले हम प्लेस करेंगे सबलाइम को। सेकंड है नेगेटिव कैपेबिलिटी। नेगेटिव कैपेबिलिटी एक फ्रेज है जो फर्स्ट यूज किया गया था by romantic poet John Keats in year 1817। So second आएगा नेगेटिव कैपेबिलिटी। थर्ड है डिसएसोसिएशन ऑफ सेंसिबिलिटी। ये लिटरेरी टर्म पहली बार इस्तेमाल किया गया है बाय टी एस इलियट जब उन्होंने ऐसे लिखी the metaphysical poet in year 1921। उसके बाद है हेट्रोग्लोशिया। अब ये टर्म को इंट्रोड्यूस किया था रशियन लिटरेरी थियोरिस्ट जिनका नाम है मिखाइल बख्तिन।
अब मिखाइल बख्तिन ने एक ऐसे लिखा था discourse in the novel in year 1934। तब इन्होंने टर्म हेट्रोग्लोशिया का इंट्रोडक्शन दिया है। सो, यहाँ पर अगर आप देखोगे सही Chronological Order, फर्स्ट है सबलाइम, सेकंड है नेगेटिव कैपेबिलिटी, थर्ड है डिसएसोसिएशन ऑफ सेंसिबिलिटी, फोर्थ है हेट्रोग्लोशिया। सो यहाँ पर अगर आप देखोगे ये सही कहाँ पर फिट है, सो यहाँ पर आप देखोगे ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट है। Sublime, negative capability, dissociation of sensibility, heteroglossia, option C यहाँ पर करेक्ट है। आइए देखते हैं Question 6। Question 6 में चारों ही है जो एलिजीज दी गई है। तो हमेशा याद रखिए कि किसी भी क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस को अगर आप सॉल्व करते हो तो सबसे बेस्ट आइडिया है कि आपको ये पता हो कि वो टेक्स्ट लिखी कौन सी एज में गई है। अगर आपको वो पता है तो आप इजीली आप सेग्रीगेट कर सकते हो और क्रोनोलॉजिकल फॉर्म उसका अरेंज कर सकते हो। हमेशा ज़रूरी नहीं होता कि आपको पब्लिशिंग डेट्स याद रखनी होगी या रिटर्न डेट्स याद रखनी होगी। ईजीएस्ट वे ज़्यादा करके ये है कि आप एजेस, कौन से एज में कौन से टेक्स्ट लिखी गई है, कौन से ऑथर्स आए थे, वो आपको पता हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इजी बन जाएगा क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस सॉल्व करने के लिए। अब ये जो क्वेश्चन है वो आप नंबर ऑफ वेज में आप कर सकते हो, पर मेरे लिए इजी टेक्निक ये है कि आप ये टेक्स्ट को एजेस के थ्रू सेग्रीगेट करो और फिर उसको अरेंज करो। सो, यहाँ पर आप देखोगे फर्स्ट लिसिडिस आएगी बाय जॉन मिल्टन। अब जॉन मिल्टन बिलोंग करते हैं civil war and interregnum age से। उसके बाद अडोनियस ये एलिजी लिखी गई है बाय पी बी शेली। अब पी बी शेली एक रोमांटिक एज के पोएट है, वो सबको ही पता है। थर्ड है थायरेसियस मैथ्यू आर्नोल्ड। अब मैथ्यू आर्नोल्ड बिलोंग करते हैं विक्टोरियन एज से, तो ऑब्वियसली वो हो जाएंगे नंबर थर्ड। उसके बाद इन मेमोरी ऑफ डब्ल्यू बी ईट्स, ये लिखी गई है बाय डब्ल्यू एच ऑडन, जो एक मॉडर्न एज के राइटर है। सो आप देखोगे लिसिडियस जो civil war and interregnum age में लिखी गई है, अडोनियस रोमांटिक एज के टाइम पे लिखी गई है, थायरेसियस विक्टोरियन एज के टाइम लिखी गई है, and then we have in memory of W B Yeats जो लिखी गई है इन मॉडर्न एज। सो यहाँ पर करेक्ट सीक्वेंस आएगा Lycidas, Adonais, Tiresias in memory of W B Yeats.
सो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी करेक्ट है, Lycidas Adonais Thyrsis in memory of W B Yeats. आइए देखते हैं Question 7। Question 7 पूछे गए हैं 5 पार्ट्स ऑफ द वेस्टलैंड, उसको Chronological Order में रखना था। सो यस, 5 पार्ट्स ऑफ वेस्टलैंड कौन कौन से हैं? तो 5 पार्ट्स ऑफ वेस्टलैंड फर्स्ट है the burial of dead, second a game of chess, third fire sermon, fourth death by water और fifth what the thunder said. So यहाँ पर सिर्फ 4 पार्ट्स का जिक्र किया गया है और उनको क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में डालना है। सो फर्स्ट है the burial of dead, second है a game of chess, third है फायर सरमन, फोर्थ है डेथ बाय वाटर। सो यहाँ पर अगर आप देखोगे कौन सा करेक्ट आंसर है, सो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है option A, the burial of dead, a game of chess, fire sermon and death by water. आइए देखते हैं Question 8। Question 8 में नॉवेल्स दिए गए हैं और नॉवेल्स को क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में रखना है। सो फर्स्ट है Kanthapura. Kanthapura novel first novel है बाय राजा राव, जो ओरिजिनली पब्लिश्ड हुई थी in year 1938। Then we have nectar in sieve, जो लिखी गई है बाय कमला मार्कंडिया। ज़रूर से याद रखना ये टाइटल जो है वो लिया गया है बाय सैमुअल टेलर कोलरिज के वर्क, वर्क विदाउट होप। ठीक है, अचानक से याद आ गया तो I thought to share with you. Third है मिडनाइट चिल्ड्रन, ये नॉवेल पब्लिश हुई थी इन ईयर 1981। फिर Kolkata chromosome novel by Amitav Ghosh, it was originally published in year 1995। So correct chronological sequence over here is Kanthapura 1938, Nectar in Sieve 1954, Midnight Children 1981, then we have Calcutta Chromosome 1995. So correct sequence over here is option A, Kanthapura, Nectar in Sieve, Midnight Children. Calcutta Chromosome, option A is correct. आइए देखते हैं Question 9। Question 9 है craft of fiction, aspects of the novel, the English novel form and function, the sense of an ending. अब यहाँ पर करेक्ट क्रोनोलॉजी अगर हम देखें तो फर्स्ट आएगा craft of fiction written by Percy Lubbock, ये पब्लिश्ड हुई थी in year 1921। Then we have Aspects of the Novel written by E M Forster. It was published in the year 1927. Then we have the English novel Form and Function written by Dorothy Van Gant.
It is published in year 1953. Then we have The Sense of an Ending written by Julian Barnes, published in year 2011. So correct chronology over here is Craft of Fiction, Aspects of the Novel, the English Novel Form and Function, the Sense of an Ending. So so, यहाँ पर अगर आप देखोगे करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, सो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट है। Craft of fiction, aspects of the novel, the English novel form and function, the sense of an ending, option A यहाँ पर करेक्ट है। ये देखते हैं लास्ट क्वेश्चन आज के लिए, क्वेश्चन 10 है। यहाँ पर चार एसेज दिए गए हैं। फर्स्ट है sign structure and play, second signs taken for wonder, two uses of language, then the death of author. अगर आप देखो यहाँ पर सही क्रोनोलॉजी आएगी, first two uses of language by I A Richards, ये पब्लिश हुई थी in year 1924। Then we have the death of the author, लिखी गई है बाय रोलैंड बार्ट्स। फिर साइन स्ट्रक्चर एंड प्ले लिखी गई है बाय जैकिस डेरिडा, ये आएगी नंबर 3 पर। और फिर है signs taken for wonder, famous work है ऑफ होमी के भाभा और ये पब्लिश्ड हुई थी इन ईयर 1985। सो यहाँ पर सही क्रोनोलॉजी है, first two uses of language, second the death of the author, third sign sign structure and play and fourth signs taken for wonder. So अगर आप यहाँ पर सही तरीके से देखोगे तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी करेक्ट है, two uses of language, the death of the author, sign structure and play, signs taken for wonder. So ये थे हमारे 10 Chronological Question जो previous years में पूछे गए थे। previous year question solve करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सो, अगर आपने मेरे वीडियो को पसंद किया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।